सोशल मीडिया पर हिन दिनों सनी देवल का एक वीडियो खूब वाइडल हो रहा है जसमें उनका रवया देख फैन्स काफी नराज नज़रा रहे हैं वीडियो के बारे में बताने से पहले आप ये वीडियो देखें सनी दिनों अपने फिल्म गदर टू को लेकर काफी सुर्खियों में है सनी देवल का एक वीडियो सोशल मेडिया पर वाइरल है जसमें सनी एक महिला पर नाराज होते दिखाई zostaate दिखाई नहीं तबी दो महिलाएं सनी दिवल को देख उनके तरफ आगे बढ़ती हैं वा लगातार कुछ कह रही थी इसलिए सनी दिवल अपनी मुँपर उंगली रखकर उन्हें चुप रहने के लिए कहते हैं लेकिन वो नहीं मानी इतना ही नहीं एक महिला जुबरदस्ती सेलफी के फ्रेम में घुसने लगती हैं उसने सनी दिवल को टच की एतने में सनी दिवल रुख गए और उसे उगली दिखा कर दूर जाने को कहते हैं अब ये वीडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हो रहा है वीडियो वाइरल होने के बाद सोशल मेडिया यूजस ने अक्टर्स पर एटिटूब दिखाने का आरोप लगाया कई लोगों ने उन्हें इस रवाइय के लिए ट्रोल करना शुरू कर दिया वीडियो शेर कर एक यूजस ने कमेंट करते हुए लिखा सनी देवल ने मेरी दी हुई इज़त खो दी एक यूजस ने लिखा कि ये लगता है गरीबों से नफरत करता है तो वहीं दोसरे यूजस ने ट्रोल करते हुए लिखा कि आ गया घमंड ये बॉलिबोड वालों का यही प्रॉब्लम है हलाके सनी देवल का ये पहला वीडियो नहीं ऐसा ही एक वीडियो कुछ दिन पहले भी वाइरल हुआ था जसमें सनी देवल एयरपोर्ट पर एक फैंस पर गुस्सा करते नजर आये थे उस वीडियो में एक फैंस उनके साथ सेलफी लेने आया था पर उसे सेलफी लेने में टाइम लगा तो सनी उन पर गुस्सा करने लगे उन्हें अपना धाई किलो का हाथ दिखाने लगे जसकी बज़से वो बुरी तरह से प्रोल हो गये थे आपको बता दे कि सनी दिवल और अमेश्रा पटेल के फिल्म गदर टू आते ही गदर मचा दिया है फिल्म ने रिलीज के तीन दिनों के अंदर ही 135 करोर की कमाई का इतिहास रस दिया एक सब्ता भी नहीं हुआ कि फिल्म 200 करोर के बॉक्स आफिस में शामिल हो गई है इसे के साथ यह सनी की अब तक सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले फिल्म भी बन गई है गदर टू ए 11 अगस्त को सिनिमा घरों में रिलीज हो चुकी है इस फिल्म में एक बार फिर सनी दिवल तारा सिंग के रोल में नज़र आए साल 2001 में रिलीज होए फिल्म सुगदर एक प्रेम कथा का ये साथ